नमस्कार everyone, welcome back to our channel Baat Pate ki। मैं हूं दीपा। हम में से कितने लोगों ने Mango खाया है और Mango खाने के बाद उसके सीड्स, उसके जो, उसकी जो गुठली होती है हमने ऐसे ही फेंक दी है। आज का वीडियो अगर आप सुन लेंगे तो उसके बाद Mango की गुठली को फेंकने से पहले आप दो बार ज़रूर सोचेंगे। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Mango Seeds के क्या-क्या Benefits होते हैं और उसको किस तरह से हम इस्तेमाल करें। Mango Seed में बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं, जिसके कारण वो Mango के पल्प से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो Mango Seed के अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट विटामिन्स होते हैं, जैसे कि इसके अंदर विटामिन ए होता है, B one, B two, B six, इसमें बी ट्वेल्व होता है जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और आजकल के लोगों में ज़्यादातर vitamin B12 की कमी पाई जाती है। और इसके अलावा जो है ये बहुत ही रिच सोर्स ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स है, जैसे कि पॉलीफिनोल्स, पॉलीस्टेरोल्स होता है। इसके अलावा Mango Seed जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ प्रोटीन है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही important essential amino acid present होते हैं और इसमें high value of leucine, valine और लाइसिन नाम के अमीनो एसिड प्रेजेंट होते हैं, जो कि ज़्यादातर वेजिटेरियन सोर्स के अंदर इनकम्प्लीट होते हैं, यानी कि उसमें इन जो अमीनो एसिड्स की कमी होती है। इसलिए Mango Seed बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है as a source of proteins. इसके अलावा Mango Seeds में से Mango बटर भी एक्सट्रैक्ट किया जाता है और ये बहुत ही हाई क्वालिटी ऑफ फैट होता है, बटर होता है, और इसीलिए Mango बटर जो है बहुत सारे कॉस्मेटिक्स में ऐड किया जाता है, क्योंकि इसके अंदर हाई क्वालिटी ऑफ बटर भी होता है और प्रोटीन भी होता है, जो कि हमारे स्किन की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये एंटी एजिंग का भी काम करता है। इसके अलावा Mango Seed से जो पाउडर बनाया जाता है, यानी कि इसकी जो गुठली होती है, इसका जो आउटर शेल होता है, उसको निकालने के बाद इसके अंदर एक सीड्स निकलती है। वो सीड को अगर हम शेड में या कुछ दिन धूप में सुखा दें तो उसको ग्राइंड करने के बाद, उसकी जो सीड्स होती है उसको ग्राइंड करने के बाद जो पाउडर बनता है, उस पाउडर से जो है हम अपने दांतों को भी साफ़ कर सकते हैं। वो दांतों को चमकाता तो है ही, उसको वाइट करता है, साथ-साथ जो गम्स में ब्लीडिंग हो जाती है, स्कर्वी जिसको बोलते हैं, उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, उसको ट्रीट करता है कम्प्लीटली। और इसके साथ-साथ ये दांतों की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है, बैड ब्रेथ होती है, उसको भी ठीक करता है। हमारे ट्रेडिशन में आम की गुठलियों को तरह-तरह से इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं उनको डायरिया हो गया, उनका पेट ख़राब हो गया या पेट में वॉर्म्स हो गए या फूड पॉइजनिंग हो गई, उन सब केसेस के अंदर इनडाइजेशन की प्रॉब्लम में या पेट की कोई भी प्रॉब्लम जब हो जाती है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो जाती है, उस केस के अंदर आम की गुठली या इसके सीड्स का पाउडर बना के अगर हम लेते हैं तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है। उसके पाउडर को टू पिंचेस यानी कि दो ग्राम अगर दिन में तीन बार शहद में मिला के लिया जाए तो वो सारी ये जो आपको मैंने पेट की प्रॉब्लम्स बताई, स्टमक की प्रॉब्लम्स बताई, उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसके अलावा आम की गुठली जो है obesity में बहुत काम करती है, जो एक्सेस फैट जो बॉडी में जमा हो जाता है उसको रिमूव करती है। और ये कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हो गई, हार्ट डिजीज़ हो गई, उसके अंदर बहुत अच्छा काम करती है, cholesterol को कम करती है और ये ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है। तो ये बहुत ही ऑब्वियस सी बात है कि जो भी चीज़ें हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करती है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है, कार्डियोवास्कुलर चीज़ों में हेल्प करती है, जो भी हार्ट से रिलेटेड चीज़ें होती है, प्रॉब्लम्स होती है, उनको अगर ठीक करती है तो वो फैट को भी रिड्यूस करती है, बॉडी से एक्सेस फैट निकालती है, जो भी बैड जो cholesterol जमा हो जाता है बॉडी में उसको रिड्यूस करती है। तो उसी तरह से ये Mango Seed जो है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है हमारी बॉडी के लिए, जितना भी टॉक्सिन्स होता है उस सारों को, उन सभी चीज़ों को रिमूव करती है। इसके अलावा जो आम की सीड्स होती है, गुठली होती है, ये डायबिटिक पेशेंट्स के अंदर बहुत ही अच्छा काम करती है, ये ब्लड शुगर लेवल को रिड्यूस करती है। तो ये कुछ Benefits थे आम की गुठली के जो कि मैंने आपको बताया। अब हम बात करते हैं कि इसको आखिर इस्तेमाल कैसे करें। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको पाउडर भी बना सकते हैं, इसके पाउडर को बना के हम दिन में तीन बार दो चुटकी ले सकते हैं और इससे हम mukhwas भी बना सकते हैं। Mukhwas यानी कि माउथ फ्रेशनर। तो जो हरे आम होते हैं, कच्चे आम होते हैं, उसकी गुठलियाँ जो होती है ना वो मीठी होती है, अगर आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं तो वो ज़्यादा जो है स्वीट टेस्ट होता है। लेकिन अगर आप राइप्ड आम यानी कि पके हुए आमों को इस्तेमाल करते हैं तो उसकी गुठलियाँ जो होती है ना वो थोड़ी सी कड़वी होती है, तो उनका जो टेस्ट होता है इस तरह से वेरी करता है। तो इसी तरह से आम की गुठलियाँ कड़वी होती है, इसलिए जब भी हम इसका mukhwas बनाते हैं, माउथ फ्रेशनर बनाते हैं, तो उससे पहले क्या है, हम आम की गुठलियों को हल्दी और नमक के पानी में जो है भिगो देंगे। तीन चार घंटे हम उसको भिगो देंगे। भिगोने के बाद हम उसको बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने से वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे आम की गुठलियों को हल्दी और नमक के पानी में भिगो दिया है और इसके बाद मैं इसको जो है कुक कर लूँगी, इसको पका लेंगे हम और पकाने के बाद जो है ये सॉफ्ट बन जाएंगे। तो उससे क्या होगा, एक तो इसका जो कड़वापन होता है, आम की गुठली नेचुरली कड़वी होती है, वो कड़वापन भी काफ़ी रिड्यूस हो जाएगा। एंड में आपको एक कड़वापन, बिटरनेस जो है एक टेस्ट आएगा जब आप इसको बॉईल कर लेंगे, वो थोड़ा सा ही रह जाता है। अब यहाँ पे आने के बाद हम क्या करेंगे, आम की गुठलियों को छोटे-छोटे स्लाइसेस में कट कर लेंगे। तो इस तरह से अब ये सॉफ्ट हो गई है, तो इसकी हम ऐसे ऐसे स्लाइसेस कट कर लेंगे, या फिर आप इसको कद्दूकस से जो है बारीक बारीक भी कर सकते हैं। ये आपके टेस्ट पे और आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह का इसका साइज़ चाहते हैं। और अब इसको जो है या तो हम इसको सुखा सकते हैं, एक दो दिन सूखेंगे तो ये एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे, और नहीं तो हम इसको माइक्रोवेव भी कर सकते हैं। बॉईल करने के बाद Mango Seeds की हमने स्लाइसेस कर ली थी और उस स्लाइसेस को जो है मैंने छः सात मिनट माइक्रोवेव कर लिया था। तो आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्प हो गई है इस तरह से। Mango Seed से माउथ फ्रेशनर बनाने के लिए यहाँ पे एक मैंने pan लिया है और मैं गैस स्टोव ऑन कर लूँगी और इस pan में जो है मैं थोड़ा सा घी लूँगी, थोड़ा सा, और इस घी के अंदर मैं कुछ सीड्स को जो है थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी, जैसे कि थोड़ी सी सौंफ, थोड़े से सफ़ेद तिल और थोड़ी सी अजवाइन, और इनको जो है रोस्ट कर लेंगे। तो ये जब थोड़े से रोस्ट हो जाएंगे तो इसी के अंदर जो है मैं ये Mango Seeds जो मैंने ड्राई कर ली थी माइक्रोवेव में, मैं इनको भी इसमें ऐड कर दूँगी और इसमें मैं थोड़ा सा घी भी ऐड कर दूँगी। जब ये रोस्ट हो जाएगा तो थोड़ा सा नमक इसमें मैं ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं या कोई भी स्पाइस जो आपको पसंद है। तो ये mukhwas जो है बनके तैयार है और ये हो गया आम के आम और गुठलियों के दाम। आप भी इस mukhwas को, माउथ फ्रेशनर को घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और इसकी फ्रेगरेंस भी बहुत ही अच्छी है और ये आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है। खाने के बाद आप इस mukhwas को डेली थोड़ा-थोड़ा कंज्यूम कर सकते हैं, जो कि आपकी डाइजेशन को डेफिनेटली इम्प्रूव करेगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में सभी को, ताकि सभी इस चीज़ को जो है समझ पाएँ और सभी को इसकी नॉलेज मिल पाए। और इसके साथ साथ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ साथ बेल बटन ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाले मेरे जितने भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, be happy, take care, नमस्कारम, बाय बाय।